Hello, welcome to nsconcept। आज हम लोग इंडिसेस एंड सर्ड्स का कुछ सवाल देखेंगे जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम लोग बिना देर किए हुए शुरू करते हैं। कि देखिए रूट ओवर सेवेंटी टू पहला सवाल है क्या आपका कि root over seventy two minus root over seventy two and so on by root over fifty six plus root over fifty six चलते चलते क्या हुआ, इनफाइनाइट तक गया। तो यहाँ हमने बताया था कि यहाँ गैप कितना का है। देखिए तो मैंने पहले ही बोला था कि गैप से काम करना है, तो इसको गैप जैसे देखेंगे एक का गैप, तो इसको इन दोनों को जो इसको जो तोड़ेंगे हम गैप पर तोड़ेंगे। कितना का गैप पर, तो एक का गैप पर तोड़ेंगे। तो हम जब तोड़ेंगे तो एट नाइन जा सेवेंटी टू होता है, आठ नौ बहत्तर, एक का गैप है तो इसमें माइनस है तो छोटा वाला आंसर होगा, होगा ना जी। तो आठ ले लिए यहाँ पर हम। अब देखिए नीचे में है, यहाँ पर भी तो एक का गैप है, है ना, तो हम इसको एक का गैप पर तोड़ेंगे तो सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सात आठ छप्पन होता है, यहाँ भी एक का गैप है तो प्लस है यहाँ पर, इसलिए यहाँ बड़ा वाला क्या होगा, एट होगा आंसर इसका, है ना। तो एट अपॉन एट क्या हो जाएगा आंसर मेरा, वन हो जाएगा। क्लियर, एट बाई एट क्या होगा आंसर, तो वन होगा। Answer should be option number one. कोई दिक्कत है ना। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। तो इसी क्रम में आगे बढ़ाते हुए हम देखते हैं कि अगला सवाल क्या है। तो अब देखिए यहाँ पर देखिए, अब यहाँ ध्यान दें कि यहाँ गैप कितना का है, वन का है, यहाँ भी देखिए गैप वन का है। तो आप एक, एक चीज़ दिमाग लगाइए कि जब भी इसको तोड़ेंगे तो इसका बड़ा वैल्यू होता, कुछ भी आता, मान लिया जाए इसका, मान लेते हैं कि अगर, अ, ट्वेंटी ही रहता सपोज मान लीजिए, तो फोर फाइव जा कितना होगा, ट्वेंटी होगा, फोर फाइव जा ट्वेंटी। तो इन दोनों के बीच का गैप तो हमेशा एक ही आने वाला है, तो प्लस रहेगा तो, तो मान लीजिए बड़ा वाला आंसर ले लेंगे, माइनस होगा तो छोटा वाला आंसर ले लेंगे। तो इन दोनों के बीच का गैप कितना आएगा, तो हमेशा वन आएगा, आएगा ना। बात समझिएगा, थोड़ा समझने की बात है यहाँ पर। अब देखें कि प्लस वाला में कुछ भी वैल्यू रहा होगा, अब माइनस वाला सेम डिजिट है या माइनस वाला है एंड सो ऑन तक एकदम इनफाइनाइट तक गया है, तो इन दोनों के बीच का गैप तो हमेशा वन ना होगा जी। तो एम का मान और एन के मान का बीच का अंतर क्या होगा, तो वन होगा, होगा ना, तो होगा कि नहीं। लेकिन मैंने यहाँ, मैंने यहाँ देखा तो ऐसा एम माइनस एन बराबर वन कहीं पर दिया हुआ नहीं है। तो इसको फर्दर हम थोड़ा सा नॉर्मलाइज कर लेते हैं कि एम माइनस एन बराबर अगर वन होता है तो इसको जब फर्दर सोल्व करेंगे तो m minus n minus one, इधर जो वन इधर आएगा तो क्या होगा, माइनस वन बराबर में जीरो हो जाएगा। तो ऐसा देखिए तो किस जगह है दिया हुआ आपका, तो इस ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है तो आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो गया। क्लियर है? तो हम लोग यानी कि समझे ना यहाँ पर मतलब इसमें कुछ भी मान आता और यहाँ कुछ भी आता तो एक का गैप रहता दोनों के बीच में तो यानी एम और एन के बीच में एक का ही अंतर आएगा, इसीलिए मैंने आंसर यहाँ लिया वन। ठीक है, आपको यह निकालना नहीं है, आप एग्जाम में जब करेंगे तो आपको टाइम सेव करना पड़ता है। ठीक है, तो चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है मेरा, फिर यहाँ पर भी देखें सेम उस टाइप का सवाल। यहाँ देखिए thirteen plus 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 root में है, कहाँ तक, इनफाइनाइट तक। यहाँ थर्टीन माइनस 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 में रूट इनफाइनाइट तक गया है। तो अब बताइए इन दोनों के बीच का गैप जो भी होगा तो वन ही आएगा, आएगा ना जी। तो अब बताइए इन दोनों के बीच का गैप वन, तो m माइनस एन का मान क्या होगा, वन होगा। तो वन कहाँ कहाँ है, ऑप्शन नंबर ए। क्लियर, समझे ना। तो आप इनको गौर से देखें, कुछ भी वैल्यू होगा तो गैप तो कितना आने वाला है मेरा, वन आने वाला है ना, क्योंकि यहाँ पर बड़ा वाला मान लीजिए मैंने बोला था ना कि मान लिया जाए ट्वेंटी लिया मैंने आंसर, ट्वेंटी को एक का गैप पर तोड़ेंगे क्या होगा, एक होगा चार, एक होगा पाँच, चार पाँच छः बीस, इन दोनों के बीच का गैप कितना है तो वन है, है ना। अब यहाँ ध्यान दें थर्टीन को तो आप तोड़ नहीं सकते यहाँ, लेकिन यहाँ गैप कितना है, यहाँ एक एक का है, एक का डिफरेंस पर तोड़ना है। तो प्लस वाला रहता तो बड़ा मान आता, माइनस वाला रहेगा छोटा मान, लेकिन इन दोनों के बीच का गैप हमेशा क्या होगा, वन ही होगा। तो इसीलिए m माइनस एन का वैल्यू क्या हो गया मेरा, वन हो गया आंसर। क्लियर है ना। आप देख कर ही टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। ठीक, आगे बढ़ते हैं। चलिए हम लोग इस सवाल को देखते हैं। अब यहाँ देखिए इन सवाल को हम कैसे बनाते हैं। हमने बोला था कि इस जगह का गैप को देखना है। देखिए कितना गैप है, टू का। देखिए यहाँ टू का गैप है ना हर जगह, आपको यही ऑब्जर्व करना है। तो इनको आप ऐसा फैक्टर में तोड़िए कि जिसके बीच दो का गैप होना चाहिए। कितना का गैप हो, दो का गैप हो। तो सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री होता है, सात नाम तिरसठ होता है ना जी, सात नाम तिरसठ। इनके बीच कितना का गैप है, दो का गैप। अब देखिए कि दो का गैप हमको मिल भी गया यहाँ पर, तो प्लस है तो इसका बड़ा वाला आंसर लेंगे, तो एक्स का मान कितना हो जाएगा, नाइन। अब यहाँ माइनस है तो इसको तो, तो दो का गैप दिखे, यहाँ दो दिखाई दे रहा है ना, तो दो से, से, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, तो माइनस देखेंगे तो कौन सा आंसर लेंगे, छोटा वाला। अब इसका क्या हो गया, इसका हो गया सेवन। अब बताइए कि नाइन और सेवन के बीच का गैप कितना होगा, टू। तो इसी प्रकार से यहाँ पर जैसे यहाँ दो गैप देखिएगा, ये दो गैप, तो इन दोनों का डिफरेंस हमेशा दो ही आने वाला है। आंसर क्या होगा, two should be your correct answer. Clear, आगे बढ़े।
समझे? तो आपको ऐसे ऑब्जर्व करना है क्योंकि एग्जाम में टाइम बहुत कम हुआ करता है, ठीक। तो चलिए अब हम यहाँ देखते हैं। अब यहाँ ध्यान दीजिए, यहाँ भी दो का गैप है, देख रहे हैं आपको दो का गैप पर फैक्टर को तोड़ना है। यहाँ देखिए दो का गैप, ठीक। तो अब बोलिए कि किसका, किसको गुना करने पर होगा जी इसको, है ना, किसको गुना करेंगे? अगर मैं 11 को 13 से गुना करूँ कितना होगा, 11 इंटू थर्टीन। तो 11 और 13, 11 से किसी भी संख्या को गुना करना आसान है। एक बार हटाइए और एक बार सटाइए, तीन एक चार हो जाएगा। 143 आया कि नहीं? तो यानी 11 और 13 आने वाला है मेरा, आने वाला है ना जी। दो का गैप है कि नहीं यहाँ पर? माइनस जैसे देखेंगे छोटा वाला आंसर हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा मेरा, 11 होगा आंसर। क्लियर है, आया समझ में? तो आप थोड़ा लॉजिक लगाएं, यानी कि आपको दो का गैप पर, यानी फैक्टर इन दोनों के बीच ऐसा फैक्टर कीजिए जिनका दोनों का गैप जो है क्या होना चाहिए, दो मिलना चाहिए आपको। क्लियर है? तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर भी हमको क्या दिखाई दे रहा है जी, दो का गैप दिखाई दे रहा है। देख लीजिए कितना का गैप, दो का गैप। तो हमको क्या करना है, इसको दो का गैप पर तोड़ना है। पाँच सात गुण पैंतीस होता है, होता है ना, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव। अब देखिए इनके बीच का कितना का गैप है जी, दो का गैप है ना। देखिए आपको मिल भी गया है दो का गैप। अब यहाँ देखिए प्लस है, प्लस, इस प्लस को देखते हुए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, बड़ा वाला आंसर हो जाएगा, होगा। तो seven should be your correct answer for this question. Clear आ रही है बात समझ में? चलिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट सवाल देखिए, फिर यहाँ पर देखें टू डिफरेंस कित-, कितना का, यानी दो का गैप पर ही आपको फैक्टर करना है इसका। तो अब इनको तोड़ लीजिए दो का, अब तो आसान हो गया होगा। सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, सात नाम तिरसठ होता है ना जी। यहाँ दो का गैप है। अब यहाँ माइनस को ऑब्जर्व करना है, माइनस है यहाँ पर, तो माइनस होगा तो कौन सा आंसर होगा, छोटा वाला seven. Seven should be your correct answer for this question. आपको एग्जाम में ये क्वेश्चन देखते ही टिक करके आगे बढ़ जाना है, ठीक है। चलिए आगे हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब यहाँ देखिए टू का गैप है, देखिए मैंने इस पर बहुत सवाल लिया है जी, ताकि आपका प्रैक्टिस ठीक तरीके से हो, हो जाए। अब देखिए सात नंबर तिरसठ, सेवन नाइन जा सिक्सटी थ्री, दो का गैप हमको मिला ना जी, प्लस है, आंसर क्या होगा, बड़ा वाला नाइन। क्लियर, समझ रहे हैं? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ ध्यान दें, अब देखिए ऐसा सवाल आ गया आपके सामने, अब अगर आप इनको और किसी तरीके से, यहाँ देखिए बेस सबका कितना है, टू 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 सब है, तो आप इनको बनाने के लिए टू लिख दीजिए नीचे बेस, क्लियर। अब देखिए तीन यहाँ है ना जी, तीन कितना है, एक दो तीन और चार, तो two three to the power यहाँ क्या दीजिए, फोर दीजिए। अब देखिए three to the power, three to the power four मैंने दिया। अब इसको क्या करेंगे, इससे एक पावर कम कीजिए तो कितना हो जाएगा, three to the power three हो जाएगा, होगा, प्लस यहाँ दीजिए, फिर थ्री टू दी पावर कितना लिखना है, टू, फिर क्या देना है, थ्री पर पावर वन, फिर क्या लिखना है, थ्री पर पावर जीरो। ऐसा मैंने क्यों किया, ये तब तक लिखना है जब तक कि पावर जीरो नहीं हो जाता है। अब देखिए कि टू टू दी पावर हम देखिए three to the power four कितना होता है, तीन को चार बार जब गुना करेंगे तो एट्टी वन आएगा, तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस तिया इक्यासी। अब यहाँ जोड़िए तीन तिया नौ तिया सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन हो जाएगा। देखिए एक बार जोड़ लेते हैं इसको, ट्वेंटी सेवन प्लस यहाँ कितना है, तीन तिया नौ, फिर यहाँ जोड़िए कितना होगा, तीन पर पावर एक तीन, और किसी भी संख्या पर पावर जीरो बराबर वन होता है। अब आप इसको जोड़ेंगे कितना होगा, सात नौ सोलह छत्तीस तीन, अच्छा, उनचालीस उनचालीस एक चालीस, यानी कि two to the power forty by eighty one, ये मेरा क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो आप देखिए कहाँ पर है, two to the forty by eighty one मेरा डी नंबर ऑप्शन है। आया समझ में? तो इनको कैसे करना है अब देख लें। यहाँ, यहाँ देखिए पावर कितना है, कोई भी अलग चार रहे पाँच रहे कुछ भी रहे, आपको इसी प्रकार से करना है। क्लियर है ना? तो यानी कि ये पावर को नॉर्मलाइज कर लेना है पहले, एक कम पावर करके इसको तब तक लिखना है जब तक कि जीरो ना हो जाए पावर। क्लियर? तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल। अब देखिए ये सवाल आपका इजी हो गया। यहाँ देखिए बेस टू दी पावर कितना है, जब यहाँ कुछ नहीं रहे तो क्या समझते हैं, यहाँ दो है, कुछ नहीं रहे तो क्या समझेंगे कि दो है, तो रूट अंडर रूट टू, उसके अंदर रूट टू, फिर सब यानी कि कहाँ तक एक किसी प्लेस पर आके ये क्या किया है, रुक गया। जैसे कि ये भी रुका था, देखिए ये भी किसी प्लेस पर आके रुका है। ठीक, अब यहाँ ध्यान दें तो हम क्या लेंगे, बेस ले लेंगे क्या, दो। अब देखिए कि यहाँ सबके पावर दो ही दो है, तो क्या करेंगे, टू यहाँ गिनेंगे रूट को, तो कितना, एक दो तीन चार और पाँच, कितना रूट है, एक दो तीन चार पाँच रूट है। तो टू टू दी पावर यहाँ क्या लिख देंगे, फाइव, तो तो चलिए इसको ऐसे नहीं लिखिए, यहाँ लिखेंगे फिर गड़बड़ गड़बड़ हो जाएगा ना, ना तो चलिए लिख ही देते हैं, जब लिखें तो two to the power five अब माइनस वन कर देंगे, इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए कैसे करते हैं, उतना आप करना नहीं है आपको, सीधा लिखिए two to the power five कितना होगा, थर्टी टू होगा, दो दो गुना चार, चार दो गुना आठ, आठ दो गुना सोलह, सोलह दो गुना बत्तीस। तो अब आप दो पर पावर पाँच करके आपका कितना आया, तो बत्तीस आया। अब बेस कितना आया, दो है सबका, है ना, तो दो लिख दीजिएगा एक बार। उनके बाद बत्तीस जो आया ना, तो थर्टी टू नीचे लिखेंगे और एक कम करके ऊपर लिख दीजिए thirty one. Two to the power thirty one by thirty two हो जाएगा मेरा क्या, करेक्ट आंसर, जो कि सी ऑप्शन है मेरा। क्लियर आ रहा है समझ में? यानी जैसा जब रहेगा तो सीधा पावर गिन काउंट करना है कि कितना रूट है, तो पाँच, दो पर पावर पाँच देंगे थर्टी टू आएगा, नीचे देंगे थर्टी टू, उससे एक कम करके ऊपर में दे देंगे, हो जाएगा कितना थर्टी वन। ये मेरा हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। अब यहाँ देखिए सवाल आ गया मेरा क्या, जब हम देखे थे कि दो अंक था तो मैंने बोला था डिफरेंस पर अगर रहे तो वन बाय टू लेना है, जिस तरीके से करते हैं हम लोग। लेकिन यहाँ तीन जब से रहेगा तो वन बाय क्या लेना है हमको, वन बाय फोर लेना है। क्या लेना है, वन बाय फोर। कितना लेना है, वन बाय फोर लेना है और ब्रैकेट स्टार्ट करना है। अब यहाँ पर चले आना है हमको, क्या ये एन देख रहे हैं, एन, तो ये एन को क्या करना है, ऊपर लिखना है। क्या करना है, ऊपर लिखना है। ये वाला जो ये टर्म जो होगा ये ऊपर लिखना है। इनके बाद आप n plus one n plus two लिखिए, तो ये दो बचा है, दो, दो ठो बचा हुआ ये और ये, इसको लिखेंगे यहाँ पर एन प्लस वन और एन प्लस टू लिखेंगे, ठीक। और इससे एन प्लस टू है ना, एक बढ़ा के लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ एन प्लस थ्री हो जाएगा, हो जाएगा, बोलिए होगा कि नहीं? तो आपका यही हो जाएगा आंसर वन बाय फोर। अब देखिए यहाँ n into n plus three by में क्या दे देंगे हम, एन प्लस वन और एन प्लस टू, यही मेरा आंसर हो गया। अब जहाँ पर कोई ऑप्शन कौन सा है, तो ऑप्शन नंबर ए है आंसर आपका। क्लियर आ गया समझ में? तो आपको तीन डिजिट का जैसे रहेगा तो आपको वन, वन बाय फोर आप ले लेंगे। आप बहुत जल्दी बना के निकल सकते हैं इसको। देखिए इस पर एक सवाल है यहाँ पर आगे, अब यहाँ ध्यान दें इसको कैसे करेंगे हम। कि हमने बोला था कि वन बाय फोर ले लीजिए, ठीक है, मैंने वन बाय फोर ले लिया, ठीक। अब यहाँ देखिए ये पाँच वाला है ना एक, तो हम ये पाँच को कहाँ लिखेंगे, तो ऊपर लिखेंगे। क्लियर। अब नीचे में क्या बोले थे, जो दो बचा ये दोनों बचा, जो हम गुना में लिखेंगे सिक्स इंटू सेवन, और सेवन के बाद क्या आता है जी, एट, एट को ऊपर लिख देंगे। क्लियर। अब आप इसको कटा दीजिए, चार दो गुना आठ, होगा, और दो तीन गुना छः। अब हमारा क्या बचा, फाइव बाय सात या इक्कीस, फाइव बाय ट्वेंटी वन। आप देखिए five by twenty one C में आंसर है, ये आपका आंसर हो गया। क्लियर? किसी को कोई समस्या जी समझने में नहीं ना? तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब अगले सवाल की तरफ देखते हैं। अगला सवाल क्या कहता है, देखिए इस टाइप का सवाल मैंने कराया था लास्ट वीडियो में। आप देखिए यहाँ पर कितना का गैप है जी, पाँच छः के तीस, पाँच गुना छः, छः गुना सात, यानी एक का गैप पर देखिए यहाँ टूट रहा है, टूटा नहीं है। तो इसी प्रकार से यहाँ क्या होगा, ग्यारह गुना बारह होगा, यहाँ कितना होगा, बारह गुना तेरह होगा, या तेरह गुना कितना होगा, तब चौदह होगा, होगा ना। तो मैंने क्या बोला था कि इनको गिन लीजिए, है ना जी, है ना, कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नाइन लिखिए, ठीक है। और नीचे में फर्स्ट टर्म ये वन फाइव फाइव, और लास्ट टर्म कितना, फोर्टीन फोर्टीन। अब गुना कीजिए, आंसर आपका आ जाएगा। तो अब गुना कीजिए तो अब कीजिएगा तो नाइन अपॉन कितना हो जाएगा, चौदह पंचे सत्तर हो जाएगा। नाइन बाय सेवेंटी जहाँ पर है आप टिक कीजिए, आगे बढ़िए। क्लियर? किसी को कोई समस्या अगर है तो कमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ ध्यान दें कि यहाँ दो डिजिट वाला आ गया, तो इसमें आप आराम से कर सकते हैं। ये तो बहुत सिंपल हो गया जी। ये देखिए यहाँ क्या करेंगे, one two three four five, five लिख देंगे। क्लियर? अब नीचे क्या करेंगे, वन है first term into last term क्या है, ट्वेंटी वन, तो फाइव बाय ट्वेंटी वन आना चाहिए आंसर मेरा। कहाँ पर ऑप्शन में है, बी नंबर आंसर। क्लियर? किसी को कोई समस्या जी नहीं ना? चलिए अब हम लोग आगे, यहीं तक था सवाल। तो थैंक यू वीडियो को देखने के लिए। और एसएससी जीडी की वैकेंसी आ रही है, आप लोग लगें, हम अब कोशिश करेंगे ऐसे छोटे-छोटे वीडियो आप लोग देते रहेंगे, आप पढ़ें, ठीक है। Thank you.